So guys, जब कभी भी keyword research के लिए कोई नया tool या trick में find out करता हूँ तो उसको आपके साथ जरूर share करता हूँ तो आज काई वीडियो थोड़ा हटके होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे अपने affiliate marketing या SEO के लिए unlimited keywords generate कर सकते हैं और वो भी free में So hello guys, I am Rohan and without any further delay, let's dive into the video So guys, पहले आपको Google में आना है और वहाँ पे search करना है keyword sitter और उसके बाद enter कर देना है तो first number पर आपको आजाएगा keyword sitter.com तो उसके उपर आपको click करना है तो जैसे आप उसके उपर click करेंगे तो आपको ये वाला उसका homepage open होके आजाएगा तो आपको यहाँ पर simply box में जाना है और आपका main keyword डालना है so let's suppose कि मैं एक weight loss product के लिए blog लिख रहा हूँ या उसको लिए keyword generate कर रहा हूँ ताकि मैं paid ads के थूरू से promote कर सकूँ तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ how to lose weight fast weight loss tips तो मैंने यह दो keywords लिख दिया अभी उसके बाद क्या करना होगा आपको यहाँ पर नीचे आना होगा और sit keywords का एक button दिख रहा है उसके ओपर आपको click करना होगा अब देखेगा इस magic शुरू हो चुका है क्योंकि यहाँ पर आप unlimited keywords generate कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि उपर जब आओंगा तो अभी 243 keywords हो चुका है तो आप जितने time तक रुकेंगे उतना ज़्यादा keywords यहाँ पर generate होता ही रहेगा तो आपके उपर depend करता है कि आप कैसे इन keywords को use करने वाले हैं तो अभी मैं आपको दिखाऊंगा कि आप इस keywords को कैसे shortlist कर सकते हैं और इन 500,600 या 1000 जो भी keywords आप ढून रहे हैं उसको Excel sheet में कैसे shortlist करके आप अपने use के लिए 5200 keywords रख सकते हैं तो अभी के लिए मैं इतना ही 900 keywords को रहने दे रहा हूँ और यहाँ पर stop job पे click करता हूँ stop job कर लिया और उसके बाद आपको यहाँ पर आना है और control A करके copy कर लेना है so guys copy करने के बाद आपको एक Excel sheet create कर लेना है और इसी words को वहाँ पर paste कर लेना है so guys मैंने यहाँ पर paste कर लिया वह सभी keywords को तो अभी निचे चलके देखते हैं कितना keywords यहाँ पर हुआ है तो देख सकते हैं 954 keywords मैंने generate कर लिया so guys हमने 954 keywords तो find out कर लिया लेकिन इतने सारे keywords हम लोग use करने वाले नहीं है क्योंकि अगर हम लोग लिख रहे हैं तो यहाँ पर 10-15 keywords है अगर आप add run कर रहे हैं तो आप 100-150 या 200 keywords इनिशियल फेज में ले सकते हैं तो इसलिए हमें कुछ targeted keywords को find out करना होगा so let's suppose कि मैं किसी भी एक product को promote कर रहा हूँ और मैं चाह रहा हूँ कि मेरा target market United States हो और मैं उसे search arts के through promote करना चाहता हूँ तो guys यहाँ पर आपको थोड़ा creativity यूज करना होगा so अगर मैं search arts में promote करना चाहता हूँ तो अगर कोई लोग Google में search करता है कि how to lose weight in YouTube तो वहाँ पर हमारा art नहीं दिखना चाहिए क्योंकि अगर उस टाइम भी हमारा art दिखेगा तो unnecessarily हमारा money waste हो जाए क्योंकि वह एक YouTube search है और अगर कोई भी visitor उस art पर click करता है वह simply जाएगा फिर से back करके चलाएगा क्योंकि वह एक वीडियो में interested है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बहुत ही सारा searches आता है कि how to lose weight fast in Hindi YouTube तो ऐसे ही आपको अपना creativity यूज करना है और यहाँ पर check out करना है कि कौन-कौन से ऐसे keyword है जिसको मैं यहाँ से remove या eliminate कर सकता हूँ तो अभी के लिए मैं आपको दिखा सुका हूँ कि आप कैसे YouTube को remove कर सकते हो और यहाँ पर आप देख सकते हो कि कंणड़ा लिखा है तो ऐसे ही क्यूंकि मैं United States में promote कर रहा हूँ तो कंणड़ा लिखा होगा तो कोई भी वहाँ पर search नहीं करेगा तो गाइस मैं अभी आपको एक trick बताने वाला हूँ जिसको use कर कि आप यह सब unnecessary keywords को remove कर सकते हैं और अपने इस long keyword list को short बना सकते हैं तो उसके लिए आपको Ctrl A प्रेस करना होगा और उसके बाद आपको Ctrl F प्रेस करना होगा तो यहाँ पर मैंने जैसे कि बताया था है कि हम लोग YouTube searches यहाँ पर नहीं चाहते हैं तो इसलिए मैं यहाँ पर YouTube टाइप किया और यहाँ पर find all पर click किया तो यहाँ पर सभी keywords मुझे Excel दिखा देगा जो की YouTube से related है यानि कि जहाँ पर YouTube लिखा हुआ है तो यहाँ पर आपको बहुत ही सारे keywords मिल जाएंगे जहाँ पर YouTube लिखा है तो आप single single करके delete करेंगे तो बहुत ही time लेग जाएगा तो इसलिए यहाँ पर आपको फिर से Ctrl A प्रेस करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर simply close पर click कर दना है और उसके बाद आपको सभी keywords highlight होगे होंगे जो की YouTube टर्म है वहाँ पर तो यहीं पर simply आपको delete प्रेस कर दना है तो यहाँ पर जो जो searches जहाँ पर YouTube लिखा था वो सब भी delete हो चुका है और एक keyword को आपको मैं delete करके दिखाता हूँ देखे यहाँ पर Pakistan यानि कि मैं United States में promote कर रहा हूँ तो मैं Pakistan टर्म उसमें होना नहीं चाहता हूँ तो उसके लिए आपको simply किसी भी एक box में क्लिक करना है और उसके बाद control A प्रेस करना है और उसके बाद control F प्रेस करना है और यहाँ पर मैं Pakistan टाइप किया और उसके बाद find all पे क्लिक किया तो यहाँ पर बहुत ही सारे keywords मिल गया है जहाँ पर कि Pakistan लिखा हूआ है तो लेकिन अभी फिलाल के लिए एक ही keyword selected है तो अभी मैं control F प्रेस किया और close किया उसके बाद मैंने delete बटन प्रेस कर दिया तो जो keyword पाकिस्तान लिखा हूआ है तो देखें यहाँ पाकिस्तान लिखा हूआ था तो delete हो गया तो और एक आपको example में दिखाया था हूँ तो यहाँ पे द क्लिखना है तो उसके बाद आपको find all पे क्लिक करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो-जो keyword में Tamil term था वो सब यहाँ पे highlighted हो चुका है तो अभी यह फिलाल के एक ही keyword highlight हुआ है तो यहाँ पे मैं control A प्रेस करता हूँ तो देखें यहाँ पे जो-जो भी keyword थे सब भी highlight हो चुका है तो यहाँ पे आपको close पे क्लिक करना है और देखें यहाँ पे जो-जो term में Tamil है सब already highlight हो चुका है तो आपको simply यहाँ पे delete पे press कर देना है तो इसको यूज़ करके आप आसा नहीं से अपने keyword मतलब जो long keyword list generate किये हैं उसको short keyword list कर सकते हैं तो guys यह keyword tool मेरे लिए बहुत ही helpful रहा है इसलिए आपके साथ इसे मैंने share किया तो आसा करता हूँ कि आपको यह बहुत helpful रहेगा so guys अगर आपको यह video अच्छा लगा है तो like जरूर कीजेगा और आप अपने दोस्तों के साथ share कीजेगा और अगर आप इस channel पे नए हैं तो channel को subscribe करके bell icon पे press कर दि कर दो आपके साथ